नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज साथियों बात करने वाले हैं दस महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। यदि इन सवालों के बारे में जानते होंगे तो उसका जवाब कमेंट्स करके जरूर बताएं। साथियों आज का पहला प्रश्न है, नाक कौन सा शब्द है? आपका ऑप्शन है ए यौगिक, बी रूढ़, सी योगरूढ़, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी रूढ़। अगला प्रश्न है, क्ष, त्र और ज्ञ ये तीनों कौन सा व्यंजन है? आपका ऑप्शन है ए संयुक्त व्यंजन, बी उष्म व्यंजन, सी तवर्गीय व्यंजन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए संयुक्त व्यंजन। अगला प्रश्न है, टेबल कौन सा शब्द है? आपका ऑप्शन है ए देशज, बी तद्भव, सी विदेशज, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी विदेशज। अगला प्रश्न है, पृथ्वी कौन सा शब्द है? आपका ऑप्शन है ए तत्सम, बी तद्भव, सी देशज, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए तत्सम। अगला प्रश्न है, आग कौन सा शब्द है? आपका ऑप्शन है ए तत्सम, बी तद्भव, सी देशज, डी विदेशज। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी तद्भव। अगला प्रश्न है, पुस्तक कौन सा शब्द है? आपका ऑप्शन है ए तद्भव, बी तत्सम, सी देशज, डी विदेशज। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी तत्सम।
अगला प्रश्न है, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है ए समूह शब्द, बी संयुक्त शब्द, सी वर्णमाला, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वर्णमाला। अगला प्रश्न है, चवर्ग का उच्चारण स्थान है? आपका ऑप्शन है ए तालु, बी ओष्ठ, सी कंठ, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए तालु।
अगला प्रश्न है, पवर्ग का उच्चारण स्थान है। आपका ऑप्शन है ए दंत, बी कंठ, सी ओष्ठ, डी मूर्धा। इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी ओष्ठ। अगला प्रश्न है, तवर्ग का उच्चारण स्थान है। आपका ऑप्शन है ए मूर्धा, बी दंत, सी ओष्ठ, डी कंठ। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी दंत।